नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। कोलकाता के आरजीकर अस्पताल में डॉक्टर से दुष्कर्म और उसकी जान लेने की जांच अब cbi के हाथों में है। अब इसी बीच Kolkata Police ने दो अलग अलग मामलों में FIR दर्ज की है। इसमें पहला मामला तो गलत जानकारी फैलाने के लिए है, तो वहीं दूसरा पीड़िता की पहचान उजागर करने के लिए है। इन दोनों मामलों में Kolkata Police ने दो डॉक्टर्स और bjp नेता locket chatterjee को पूछताछ का नोटिस भेजा है। Kolkata Police ने डॉक्टर की पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बारे में कथित तौर पर भ्रामक जानकारी फैलाने के आरोप में डॉक्टर सुवर्ण गोस्वामी और डॉक्टर कुणाल सरकार को पूछताछ के लिए बुलाया है। हालांकि सुवर्ण गोस्वामी का दावा है कि उन्हें अब तक कोई नोटिस नहीं मिला है, अगर मिलेगा तो वह पूछताछ में शामिल होंगे। वहीं डॉक्टर कुणाल सरकार ने स्वीकार किया है कि उन्हें आज सुबह Kolkata Police से नोटिस मिला है। वह कल पुलिस मुख्यालय में पेश होंगे क्योंकि वह आज किसी काम से बाहर हैं। Kolkata Police ने bjp पूर्व सांसद locket chatterjee को भी पूछताछ के लिए बुलाया है। पुलिस सूत्रों का कहना है कि उन्होंने डॉक्टर की पहचान उजागर की और जांच के बारे में गलत जानकारी साझा की। उन्हें आज दोपहर में 3 बजे तक पेश होने के लिए कहा गया है। बता दें कि 8-9 अगस्त को कोलकाता के आरजीकर अस्पताल के सेमिनार हॉल में एक महिला डॉक्टर के साथ दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया गया था। वहीं सरकारी आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में ड्यूटी पर तैनात ग्रेजुएट रेजिडेंट डॉक्टर का कथित तौर पर यौन उत्पीड़न किया गया था। निर्भया की मां आशा देवी का भी एक वीडियो सामने आया था जिसमें उन्होंने कहा कि घटना को बीते एक हफ्ते से ज्यादा हो गए हैं, लेकिन अभी तक ये पता नहीं चल पाया है कि महिला के साथ किसी एक शख्स ने मारपीट की या उसके साथ सामूहिक दुष्कर्म हुआ है। एक डॉक्टर के साथ इतना घिनौना अपराध तब हुआ जब वह अस्पताल में ड्यूटी पर थी।